हलो चाहां कैसे हो आज अमारा टोपिक है मौविंग कोईल गैलनो मेटर आपको है याद होगा गैलनो मैटर के नाम सुना होगा करेंट इलेटरसिटी में हम लोग сюжं करने पढ़ा था गैलनो तो यह कुछ बेसिक वाद है तो यह कुछ बेसिक वाद है पिछे कुछ याद आया होगा तो सब्सक्राइब लोगों को ठीक है अगर मैं इसके प्रिंसिपल की बात करूं तो किस प्रिंसिपल के उपर बेज़े बिटा ही प्रिंसिपल होगा वैन अब करेंड करेंड कोई इन वेड है इट प्लेंड इन और मैंने इक शली यॉनिफ़्र में अजादा बडीयर रहेंगा वैंट करने के निट कोई प्लेस ने यूनिफॉर्म एटिक फिल्ड इट एक्सपिरियंस टॉर्क पिछे बड़ा था हमने तो टॉर्क आएगा नेट फोर्स के आओगा जीरो क्योंकि यूनिफॉर्म फिल्ड है ठीक है इट एक्सपिरियंस टॉर्क कि अमेरे टोपिक भी था जो गए चलने को यादा कुछ इस टाइब से करेंट के रिग्वाइल में रखा था उसके उपर टॉर्क आया था वहां ऐसे गूमी थी यादा कुछ तो वही पिंसीपल है के अगए काफी इंपॉर्टन टॉपीक है हमारे सीप्सी पॉइंट इव्यों से आई सीजो भी बोर्ट एक्जाम से सभी में पूछा जाता है जनरली से विंदेः को में रखेंगे तो के लिए शुक्रिक्षिट है कंस्ट्रक्षिन कैसे क्या करें कैसे बंदता है ये जिरह देखें अंदर मेंचिक पीस होते हैं ना उन मेगनिटिक पोल्स की कटिंग कर देते हैं तक वो कॉन केव शेप में आ जाए जैसे नॉर्थ पोल इसी टाइब से मान लोई यह है साउथ पोल ठीक है इसके अंदर एक iron की कोर रखते हैं एक iron से बनी हुई कोई कोर लेलियम में बात समया गई इस टाइब से लेलियम और इसके उपर हम लोग यह वायर को रेप करते हैं क्या करते हैं मिटा वायर को रेप कैसे शोगरुमा आपको ऐसे मान लेजें समय बार है वायर को रेप किया हुआ है वायर लपेटिव यह से उपर और यहां से एक mirror लगाया जाता है और यह कोई क्यों भी पॉइंट होता है टी फॉन्टेट पॉइंट ठीक है कि यह कॉईल है वायर लपेटिव यह कॉईल इसलेंड्रीकल ड्रम है स्वेंट्रीकल आईरं ड्रम यह आयलन कॉर थीक है स्वेंड्रीकल आईरन कोर हो जाएगी इसके ऊपर वायर लपेटिव होई है ठीक है यह होता है मिलर्स इसके अंदर पॉइंटर लगा होता है जिसे लोग डिफ्लेक्शन करतें इक इतना डिफ्लेक्शन आया शेल भी होत के लिए है पर दमाद स्मॉल करेंट है ज्यादा है ज्यादा रिफ्लेक्शन को करने के लिए इसको एसे बना देते हैं कि नॉर्ट पॉल कि अंदर जो को रख्यों यह आइरन की सोफ्ट आइरन की सोफ्ट आइरन को वह सकती है और स्फेरिकल भी हो सकती है यहां पर मैं स्फेरिकल लेकर चलता हूं स्प्रिंग लगी होती है और इसके ऊपर हम लोग यहां पर लगाई थी मैंने कोपर गी वायर कोपर वायर कोपर वायर को यहां पर लगाते हैं किस ट्राइब से इस ट्राइब से इस ट्राइब से वायर इसके ऊपर रेक्टी होई है कि यह स्प्रिंग होती है स्पाइरल स्प्रिंग इसके बाद देखो यहां पर यह समझमा आ गया मैंनेटिक फिल्ड इनिफर मैंनेटिक फिल्ड एक्स्पिरियंस टॉर्ग यहां पर हम लोग स्केल यूज़ करता है इस ट्राइब समझाने के लिए इस ट्राइब और यहां से हमें पॉइंटर लेगे चलते हैं वह यहां प्राइब आता है अंके मैंनेटिक पॉल पिसीज बास में आ गई यह कोईल है तो कोपर वाइंडिंग है यहां पर कोपर वाइंडिंग दिस इस स्पाइरल स्प्रिंग ठीक है और यह सौफ्ट आयरन कोर इतने पास अन्यमागी सारे नामें लग दिए यह आपको बेसिक डाइब आएगा एक्चली हुआ क्या देखो करेंट केरिंग कोईल में रखा तो वह में दिना तो वैसे ही जब इस आइन कोपर की बायर है इसमें से करेंटव करेगा करेंडव करेंगा तो बाहर के में मैंनीक की वजय से इसके उपर टॉर काये और उस बाहर की वाजए से गूमेंगी और जब यह ट्रण करेंगी घृच्ट komme ृट जिरो वान टो थ्री फॉर समझे लो जो भी यहां पर होगा वहां से डिफ्रेक्शन आ जाएगा तो पॉइंटल में जतना ज्यादा रिफ्रेक्शन आएगा करण उतना ही ज्यादा होगा क्योंकि टॉर्क का फॉर्मूला क्या था आप यह जतना ज्यादा टॉर्णा को क्योंकि चिटना ज्यादा क्रेंट लग Ultra तो यह इसका जो में इसके ऊपर इस टाइब से आता है कि सब्सक्राइब कर दो यह जो आइन की को रख्यों यह सोफ्ट आइन को इस आइन को का यह सक्राइब क्या है इस आइन कोर का फैदा यह है कि क्यूइल कैसे भी खूब है यह जो मैगनेटिक फिल्ड है Yes मैंसा क्वाइल के क्या होगा पैर्लेल कोईल के क्या होगा पैर्लेल और जब यह क्वेल्ड के प्लेल के पैर्लेल है तो याद निए विस अच्छ तो magnetic field and normal vector of area area का normal vector तो अगर magnetic field ये coil है ये नौर्मल है magnetic field ऐसे है normal ऐसे है तो एंगल 90 होगया और अगर मेंधिक कोई के प्लेन के पैरलल हो हमेशा अगर मेंधिक के पैरलल हो तो अलफा कितना हो जाएगा 90 अलफा 90 होगा तो तो क्या हो जाएगा अंदर को रखने से और पोल को कि को कि करने से मेंने कि मैंन एक represents He स्बस्क्राइब करने से यहाइन करने से स्थैइंड करने से ऐसी सिचूएशन बनती है कि मैं क्वाइंडिंग है तो कौन के पोल पीस और सोस्ट आयन को इससे क्या होगा कोई कैसे भी हमें मेंगेनेटिक फिल्ड हमेशा कोई के प्लेन के पैरल मैक्सिमों क्योंकि साइन नाइंटी क्या होता है वन क्या हो जाएगा मैक्सिमुम बात समझवा गई क्यों करते हैं इससे मेंगनेटिक फिल्ड हमेशा क्वाइल के प्लेन के पैरल होता है और इस टाइप के फिल्ड क्या बोलते हैं रेडियल फिल्ड रेडियल मैंगनेटिक फिल्ड अलग से लिखाऊंगा वीचा समझा रहा हूं हुआ है तो इसको रेडियल मैंगेटिक फिल्ड क्या होता है यह वह मेंगनेटिक फिल्ड है जो हमेशा कोईल के प्लेन के पैरल्ल होता है ओऑन शर्राइब को चुक्त जो हमीशा क्वाइल रहे हुआ आइड़न को रखी इसी वज़े से आगी ठीक है तो कंस्ट्रक्षन क्या होती है कैसे रखर समझ में कैं टिक है रेडिया है धुबार बताओं कि डमें डीयाराम थाय में अब अब देड़ाम म कूझने में आ पहले हुए। वर्किंग बताओं कैसे काम करता है वर्किंग दो लाइने लिखने होती है क्योंकि एक नंबर का आदा नंबर का लग से बन जाता है यह तो वर्किंग में क्या लिखेंगे इसमें वैंन करन्ट पासेज थ्रूपॉइल इट एक्सपिरियंस टॉर्क ड्यू टू एक्स्टर्नल मेंगेटिक फिल्ट ओफ कॉंकेव पॉल पीसिज लिख सकते हो याद भी रहेगा कॉल के फोल पीस के वैसे बैंटिक फिलता उसके वैसे क्या एका टॉर्क ठीक है कोईल रोटेट्स कोईल गुमेगी है बोलो कोईल रोटेट्स स्पाइरल स्प्रिंग अल्सो रोटेट्स ठीक है वह पुछ स्पाइरल स्प्रिंग मना थी मैंने वो भी खुमेगी सो रिस्टॉरिंग टॉर्क इज प्रडूश्ट इन स्पाइरल स्प्रिंग स्पाइरल स्प्रिंग विच ट्राइज टू ब्रिंग दा कोईल बैक तो इट्स इनिश्यल पोजीशन बात संगला गई स्प्रिंग में रिश्वें टॉर्क आएगा वो उसको वापिस नहीं कोजेश करेगा ठीक है मलब स्पाइब जाने से रोकेगा बोलो ठीक है यह चाल आएद कर लोगे जब करनेट पास करेंगे तो टॉर्क आएगा अब टॉर्क आएगा तो कोईल गूमेगी कोईल गूमेगी तो यह स्पाइरल स्प्रिंग लगी यह वो भी गूमेगी और देखो स्प्रिंग होती है उसके उपर फोस्व लगाएगा किया इस को है स्पाइरल प्रिंग है और इसके उपर फोस्व लगा ओगे तो गूमेगी और जो फॉमती है तो फोर्स के वह से क्या बनेगा? टॉर्क टॉर्क जब कुछी लेटेट करती है तो टॉर्क बॉनता है लिए इसके बाद में बाता है वकिंग होगी थियूरी और थ्योरी क्या होट यह डेखो सिंस टॉर्क ओल को इल्ट के ऊपर टॉर्क का फॉर्मूला का होता है टॉ इकल टू अन आई बी ए शाइन आल्फा ठीक है बाता है फॉर्मूला यह में लेजें ता हूं जाँ गेर टॉर्क क्या होता है है टॉर्क और कोई आई क्या होता है करेंट इन कोई भी क्या होता है एक्स्टर्नल मेंगेटिक फिल्ड समझ गए एक होता है एरिया ओफ कोई Bobby is the कह है ऐलफ़ा क्या होता है एंगल बैडवीनAre डर्मेटिक फिल्ड कि थी एंडerd i नौर्वलु है नौर्मल्टू नौर्मल कॉइल उत दूफ कोई ओझ यो क्या पूए इसको नौर्मल वेक्टर के बीच का एंगल इतने पास पर जिमा गई ठीक है तो इस मैक्सिमुम इफ कि अभर इफए कोल टू 90 अभी अभी मैने बताया है कह होगा मैगनेटिक फ्ल्ड कोईल के प्लेन की और और नॉर्मल वेक्टर का हो पर्पेंडीकुलर टोर्मल टू नॉर्मल रैक्टर आलपा क्या होगा 90 गोलो सब्सक्राइब करने का मतलब मेगनेटिक फिल्ड कोईल के प्लेन के पैलल होना चाहिए जिसे हमें मैक्सिम टॉर्क मिले हम चाहते हैं कि फोड़ा सा करंट आए उसके लिए भी गेललोमीट्रो दिखाए और वो कब दिखाएगा जब टॉर्क का हो मैक्सिमम और मैक्सिम टॉर्क मिलेगा जो क्वायल का प्लेन मेंश्यों के पैरलल रहे इसलिए क्या रखा मेगनेटिक पोल्स को क्या कर क्या कर दिया अंदर क्या रख दिया art a front जिस्से क्या हो गए कोईह का practice के पैर्लल और इस फ्यट्ट को क्या बोलते है रेडियल मेंनें और आयो क्यों है क्यों किया था vi लिःड cinq के त्रीटिंग टॉर्क पर यूनिट ट्विस्ट और टॉर्शनल कॉंस्टन्ट के मैंने मान लिया रिश्ट और टॉर्शनल कॉंस्टन्ट क्या है जब स्पाइरल स्प्रिंड रोटेट करेगी तो उस टाइम के उसके अंदर और रिश्टन है तो इंट टॉर्क एक डेटरी रोटेशन के लिए कितना है तå एक डले पांच डिगरी गुआ तो एक डिगरी के लिए तो पांच की लिए कितना हो गई थी पर्समझते हो जूद और किलिए कि इसको बहुत है कि रीस्टोरिंग टोक है तो टोटल रीस्टोरां कितना वह दूपोट के लिए एक डिगरी ऑंगल के लिए Keith रिटा कि इतना हो गया। पार समयमा गई यह भी मैक्सिम होगा के लिए अब आपको पता है कि जितना करेंट आएगा उसके लिए उसके लिए बाद में रुगेगी वह रुपती क्यों है क्योंकि रीस्टोरिंग टॉर्क और कोईल के ऊपर जो टोर्क आया वह दोनों बैलेंस हो जाते हैं क्या हो जाते है तो के थिट यूटो एकृल टू एफी आया न अच्छा मैं आपके इन बताना बुल गया अंक्या होता है नंबर ओफ युपं क्या होता है क्या होते हैं थिक्क है इतरी बार समय माझ घी के हम क्या लिए टो मेक्षिट समय फिल्ट हमेंशा कोईल के पलेने के पैरलला यह क कि आम सैं чем मैं आलेका यहां से मैंटिक जाएगा के अपन में it अधिटा आई आई आ इण बी दिट इन इंचे मैं कि अद्री स्मझ में आ गई सिर्व में अगई यहां से अगर मैं देखूं तो g मान लेता हूं इसको i तो i equal to g theta, i proportional to theta where g कीचे constant और galvanometer constant क्या बोलते हैं इसको बोलो गैलवनोमीटर constant के अपोन एन्वीव आमने क्या नाम दे दिया यह बोलो गैलवनोमीटर constant गैलवनोमीटर constant बास समझमा आगी ठीक है तो मुझे समझमा आगी i proportional theta देखो गई अगर i theta के proportional है तो क्या आगया यहां पे theta यहां पे i अगर यह दुनों directly proportional है तो क्या होगा straight line आरे om slow याद है v proportional to i om slow proportional थे तो v और i का graph कैसा आया था straight line याद है ना वैसे अगर यह proportional है तो कैसा graph आएगा straight line कि इतनी बास समझमे आ गई बोलो इतनी बास समझमे आ गई straight line यह सारा क्यों आया straight line क्यों आई i proportion theta क्यों आया सब torque को maximum करने से torque को maximum करने का मतलब radial magnetic field यादा है कुछ ठीक है यह सारी बाते मुझे समझमे आ गई i proportion theta होता है जी होता है सब ठीक है इसके बाद देखो गई काम की बाते करें यह सारा समझमे आ गया है कोई आपसे पूछे radial magnetic field क्या होता है बाई बताओ हम लिखेंगे it is the magnetic field which is always parallel to plane of coil यह वह magnetic field है जो अवेशा कोईल के plane के क्या होगा parallel ठीक है for this tau is maximum tau is maximum NIBA and alpha equal to 90 degree मतलब V perpendicular to N-cap सम्झानी बात प्रे बोलो radial magnetic field क्या होता है जो coil के plane के parallel हो इसके लिए torque maximum होता है और radial field बनाने के लिए क्या करें टॉर को मैक्सिम करो यह करो ठीक है भाई इतनी बास आहीं आ गई अब आपसे कोई पूछे हो पूछे हो पूछे रडियल magnetic field रडियल magnetic field कैसे पूछे करें ताली बाग्त यूजिं यूजिंग सोफ्ट आयरन कोर यूजिंग सोफ्ट आयरन कोर यूजिंग कॉपर वायर इज रेपड ओन इस लपोटी जाती यूजिंग म्यूंड मेग्मानेटिक और पीसिज कॉनकेव कि उप इन फिल्थ मेग्नेटिक पॉट पीसिज जो थे मैग्नेटिक पॉल जो थे उनको अलएक बना दो भुच्ब कबना क crouch का होगा और यह कैसे घुम्में हमेशा फिल्ड को को कोईल के प्लेन के पैरल रखने को इसकर दूसरा सौफ्ट हैंक को एक फैरो मैंटिक मैट्रियल है शाद के पढ़ा हो हम आगे पढ़ेंगे फैरो मैंटिक सब्सक्राइब वह सब्सक्राइब करते हैं तो कोईल अपनी तरफ खीचेगी समको पैरल रहनी कौसे करेगी ठीक है तो रेडियल मैंटिक क्या होता है जो हमेशा कोईल के प्लेन के पैरल नेक्स होगा इस टाइप से कैसे प्रेडूस करें सोफ्रेंग और कर यूज़ करो पोल पीसिज को कौन किय आक्ने हमां आखें है थीक है इतने ही पास समझ में आगते हैं इंपोरेंसि को इंपोर्टन ओफ रियल रियल एक है विश्डियल की इंपोर्टन्स क्या है रियो अब ही भाई मैला स्केल और variation of current and theta बन्तों deflection current और theta का जो variation है becomes linear क्या हो जाता है linear theta proportional to i यह नहीं कुछ तो i और theta यहां पर आई लोर यहां theta रगता है ठीक है ना कैसा आपता है linear तो जितना current बढ़ेगा उतना ज्यादा deflection आएगा जितना current बढ़ेगा उतना ज्यादा deflection आएगा ऐसा नहीं है कि एक ampere current है तो एक डिगरी deflection आए पांच अमपेर है तो साथ हो गया एसा नहीं है non-linear variation नहीं linear पांच जिकरी के लिए पांच दस के लिए दस तो uniformity रहेगी deflection में तो उसके लिए क्या होगा हमें radial manifold का फाइदा होगा दूसरा torque on coil is maximum coil के उपर torque क्या होगा maximum तो torque coil के उपर maximum है तो क्या होगा इससे torque on the coil is maximum so we get deflection for या we get maximum deflection we get maximum deflection सब्सक्राइब न क्योंकि torque ज्यादा होगा तो ज्यादा गोमेगी maximum जितना गोम सकते हो तो ना गोमेगी torque ज्यादा होगा जिसे हमें ज्यादा deflection में ज़ेगी clear तो small current के लिए भी deflection मिल सकता है we can get deflection for small current cvs में मुझे ते है की radial magnetic field क्या होता है इसको हम कैसे produce करें इसकी importance क्या होती है importance का वाज़ता कि हमें scale linear हो जाता है और torque maximum हो जाता है कैसे produce करें soft iron को cylindrical पी हो सकते है spherical पी हो सकती है क्या मतलब होता है sensitivity का मतलब है sense मतलब एक गैलो मेटर ज्यादा sensitive होगा अगर वो बहुत कम करेंट के लिए भी deflection दिखाए a galvanometer is sensitive if it shows deflection for very small current ठीक है भाई पास समझमा गई ठीक है तो सेंसिटिविटी इसकी दो टाइप ने होती है पहली करेंट सेंसिटिविटी तो पीटा करेंट सेंसिटिविटी क्या होती है it is deflection in galvanometer पर युनिट करेंट मतलब गैलनोमेटर में युनिट करेंट पास करेंए उसके लिए इसको आई एस क्या हो जाएगा थिटा पून आई थिटा क्या है डिफ्लेक्शन का मतलब कितना मुड़ेगी बड़ी मतलब अंगर तो डिफ्लेक्शन पर एक करेंट युनिट के हो जाएगी इसकी रेडियन पर एंपैर बोलो रेडियएंण पर अंपीड़ा सेंस्टिविटी तो जितना कं करेंट को नुगा होगा । अगर तर एकस चाह चत्विटी ज्यादा ऊंगे इसके बाद आते हैं वोल्टेज सेंसिटिविटी तो वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होती है इस डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर गैल्वेनोमीटर इफ इस यूनिट पोटेंशिल डिफ्रेंश इस अपलाइड इस अपलाइड एक्रोस इफ्ट अगर एक गैल्वेनोमीटर के एक्रोस यूनिट पोटेंशिल इफ्रेंश का मतलब मिनीमम वन वन मिली वॉल्ट वन वॉल्ट जो भी आपको यूज करना है जो आपकी मिनीमम वैल्य है वह अपलाइड उसमें जो डिफ्रेक्शन हो क्या होते हैं वोल्टेंशिविटी ठीक है अगर यूनिट करन्ट है डिफ्रेंशन आए तो इस यूनिट पोटेंशिल डिफ्रेंश के क्या हो गया आई एस वाई आर अंहा अना ठीक है अना यू जी अगर मैं बात करूं तो टिफ्रेंश्ट में वोल्ट इ क्यो जाए घू कैं PGD मिन पोट्षन आपकर याउन है टीक है बास लंग है आ उक आपके यहां ता कर लेंगे आप कोई किसी टाइब की प्रेशा नहीं नहीं है आगे देखते हैं कभी-कभी क्योश्य आ जाता है हमारे पास क्या इनक्रीज इन कुरंट सेंसितिविटी में नॉट नेसेसरीली इनक्रीज वोल्टेज सेंसितिविटी सी बसी में बहुत बाहर उचा गेया है एं-सिय इतachen है ओय तुकि अगा ना इंक्रीज कोंसिविटी दिन में आपने सेंसितिविटी एक्सप्लेइव एक्सिप्लेइन तो कर ने सेंसितिविटी क्या होती है पिरिंटा पहुं आ Blade का उनक्रण। असंसितिविटी current sensitivity यह होती है is equal to theta upon i ठीक है voltage sensitivity यह होती है विटा v is equal to theta upon v और is upon r यदा है वी की जगे में ने आयर कर दिया था theta upon iis यदा है ना ठीक है तो vs क्या आगया is yr ठीक सुनना द्यान से हमारे पास coil है वायर कोपर की वायर करन्ट sensitivity अगर increase होती है तो current sensitivity अगर increase होती है तो जरूरी नहीं है कि voltage sensitivity भी बड़े इसका मतलब यह हुआ ना current sensitivity भड़ती है तो इसका मतलब यह नहीं है यह भी बड़े यह कब बड़ेगी जब current कम होगा जब करेंट कम पास करें या फिर थिटा बढ़ेगा यही मतलब हुआ ठीक है अगर मैं नंबर और टन्स को इंक्रीज करता हूं तो रिजिस्टन्स बढ़ेगा इफ आई इंक्रीज नंबर और टन्स अगर भी बेननमजर इंव बढ़े में तो क्या होगा नंबर टन्स बढ़ेंगे यह को Cand करंट सेंस्टिविटी को बढ़ाना है करंट सेंस्टिविटी का बढ़ेगी जब यह करंट कम होगा अरे बोलो ठीक है आई एस इंक्रीजिज वैन आई डिक्रीजिज आई डिक्रीजिज वैन नंबर ओटन्स इन कोईल इस इंक्रीजड अगर नंबर ओटन्स का बढ़ाएंगे तो रिजिस्टेंस ओफ कोईल इंक्रीजिज अरे हां यह ना आइस का बढ़ेगा जब 8 डिक्रीज होगा। ऑ पर बोलो को Ir रिक्रीजिज ओफ कर बढ़ेगा सब जब नम्बर उट्रंस बढ़ाते हैं, आई को गटेगा जब नम्बर उट्रंस को बढ़ातेंगे, नम्बर उट्रंस बढ़ाने को मतलब क्या हुआ, रिजिस्टेंस बढ़ गया, भीवा समझे रहे हो, ठीक है, तो, नौ, वी एस इकोल टू आई एस बाई आर, है, इफ आई एस एंड आर, इन्क्रीज इज, इन सेम रेशियो, भाई, मैं नम्बर उट्रंस बढ़ांगों तो, रिजिस्टेंस बढ़ेगा, और आई एस बढ़ेगा, तो, तो आई-एस बढ़ रहा है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ रहे लेकिन अगर रेजिस्टेंस और ऑई-एस रेजिस्टेंस और आई-एस और आजएगा अंचेंज़ तो इतनी सी बाद दिखने है एक नंबर में आजये तो आपको क्या लिखना है इसके बाद हम लोग देखते हैं कि कैसे बढ़ा सकते हैं सेंसिटिविटी क्या होती है हमें पता लग गई है क्या से बढ़ा है है हाओ टू इंक्रीज हो सेंसिटिविटी ऑफ गैल वेनोमीटर मुविन कोईल गैलोमीटर शॉर्टकट में वह देते हैं एंसिजी क्या बहुत देखो सिंस के थिटा इक्वल टू एन आई यह तो मुझे याद रहेगा यह रहेगा थिटा अपॉन आई क्या हो जाएगा एन बी ए अपॉन के थिटा अपॉन आई क्या होता है करंट सेंसिटिविटी इतने बात मैं में आगई तो करंट जैंसिटिविटी का फॉर्मुलाको अने लिख लिए दो सचिंशिटिविटी बड़ेगी करें से लोंते रिलैटेडिट वबड़े बड़ेग्ल अगर में डिया मुद्ट पड़े रो दिकेल हो तो बड़ेगी आइयस कैंड नुर्भ il आई सांधा है वाय इन्क्रीजीन है BIG किना यंद में कृब्राय थो कि आपजे दो बन बता था था है यह बडाएंगे आर बड़ेगा आपको लोगा इस बढ़ेगा थिक ठीक है एक लिमिट तक बढ़ाएंगे अगर नमट बोज़ता कर दिये तो नौन इनिफर्मिटी आ चाहिए कोईल में ठीक है दूसरा इंक्रीजिंग मैगनेटिक फिल्ड मैगनेटिक फिल्ड को इंक्रीज करो आई एस बढ़ेगा बात सभी आ गई ठीक है तीसरा एएडिया औफ पॉइल इंक्रीजिंग अ को कैक एडिया बढ़ा होगे तो भी बढ़ेगा कहाई ऩीटना ज़यादा होगा सॉट है न हलिए पाईल उतना ज़यादा होगा तो इतना जयादा होगा जतना जल्रावा एक पॉइंट रीज्रेशिंग के यह क्या होता है torsional constant torsional constant को जितना decrease करोगे उतना ही यह किये ज़्यादा होगा बास आजमा गई decreasing torsional constant so suspension wire is made of phosphor bronze आपको याद है मैंने अभी कोईल बनाई थी यहाँ पे एक mirror लगाया था पॉइंटी दिया था mirror याद आया यह जो wire है यह suspension wire किराती है suspension लटाने वाइल कोईल जिससे हैंग होती है उस wire को suspension wire बोलते है और suspension wire का केट इतना कम होगा ias उतना ही ज्ञाद होगा ias उतना है ज्यादा होने का मतलब sensitive później ज्यादा होगी sensitive ज्यादा होगी इसका मतलब कैसी wire युज़ करें इसका क्य कम हो तो इसके लिए युज़ करते हैं phosphor bronze यहाद है वाले चीज है suspension wire कौन से युज़ करते हैं जिसका कम हो फोस्फर-ब्राँज वायर ठीक है फोस्फर ब्रांज मैटेरियल है उसकी वायर हम यूज करते हैं इतनी बार समझ में आ गई इतनी बार समझ में आ गई ठीक है इससे अगर बढ़ जाती है अगर कोई आपसे पूछ लिए भाई प्रोपर्टीज ऑफ सस्पेंशन वहाई है क्या सब्सक्राइब कैसे होनी चाहिए कौन-कौन सी प्रोपर्टी होनी चाहिए नमबर वाई टोर्शनल कॉंस्टेंट मस्ट भी स्मॉल अभी बढ़ा था हमने पहला पॉइंट ठीक है प्रबोलो ति गईती पास हम्यों आभी रस्ट्लेस रस्ट्लेस होनी चाहिए समय के साथ उसके उपर जर्नी लगना चाहिए ठीक है रस्टिंग नहीं होनी चाहिए तीसरा टेम्प्रेचर कोफिशेंट ओफ रेजिस्टेंज हिम्प्रेचर कोफिशेंट और रेश्टेंश जो रहता ह 걍epende होने चाहिए क्योंकि त्यर्प्रेचर के चैन्ज होने से इस तह स्फाय र επासे चैन्ज नहीं हो नच चाहिए ठीक है चुथा हाई कंड़क्टिविटिप्र थि तिक है प्रबोलो हाइक कंडेक्टिवीटी होनी चाहिए हाई हैं कि टैंसाइलस टैंथ मिधा काफी के शोड करें काफी मजबूत होना चाहिए तूतनी नहीं चाहिए जल्दी से वह लोड की वाज़ेसे तूतनी नहीं चाहिए तैंसट सब्सक्राइब प्रोपर्टि जो आपको आनी चाहिए ठीक है अब इसके ऊपर क्योस्टन कैसे बन जाते हैं ने सिंपल से क्योस्टन बनतें हैं अपने पास फॉर्मूला है के थीटा इकौल टू एंड़नाइब यह पिघ्विट ऐन पर्मूला है इस में क्या है इंड मॉविंग कोईल गैनामीटर इन मॉविंग कोईल गैनामीटर अक करण्ट ओफ 20 mili ampere is passed through a coin of area 4 cm square ठीक है of area 4 cm square and a magnetic field of 10 tesla is applied मैं जस ऐसी value ले रहा हूं and number of tons in coil is hundred find torsional constant torsional constant बताओ क्या होगा तो फोर्मूला है मेरे पास के N I B A अपान थिटा N कितना नहीं आवे ने है 100 I कितना है आपे 20 mili ampere mili का मतलब माइनस 3 B कितना है 10 area कितना है 4 cm square तो 4 cm square एक cm में कितने मेटर होते है 10 is to power minus 2 square करूंगा तो minus 4 फोलो ठीक है divided by theta कितना है नहीं दिया if deflection in galometer deflection in mcg is 20 degree यह माल लिया मैंने तो 20 इसको रीटिमी चेंज मतलब degree में रेंड़ जा गया तो कितना आजाएगा solve करके एक दो तीन तीन जीरो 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 0 से 0 cancel तू तू जा 4 तो एक कितना आगया तू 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 फोर न्यूटन मीटर या जूल डिवाड़ भाई थेटा डिग्री तो रेडिन में तो चेंज गिया नहीं हो ने डिग्री में रखा इसको ठीक है या फिर मैं इसको बो सकता हूं 4 टैनल इस्टू पावर माइनस 4 जूल पर डिग्री बिरी बास समझवा गई सिंपल इसके बाद हमारे सीवेश्ट में होता है संट एमिटर यह चीज़े इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स में आपको करवा चुका हूं वहां पीछे जाएकर रिवाइज कर सकते हैं वहां से हर टाइब केशन में डिसक्स किये थे तो यह था ओल अबाउट मुविंपल गैलनोमेटर हर तरह की बाते हमने इसके अंदर की कोई चीज़ नहीं बचिए अच्छे दे पढ़िएगा प्रेटिस कीजिएगा थैंक्यू प्रेटिस की बाम प्रेटिस की बाम की लिएज़ और काया भी गुबुबुबुबुबुब